सभी दोस्तों को नमस्कार, जयहिंद। मैं नरेश सिंह आप सभी का YouTube channel preparation of teaching NTA NET में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम इम्पोर्टेंट क्वेश्चन यानी कि 100 क्वेश्चन के सेट पर बात करेंगे, जो कि सेट नंबर 4 होगा। यह UGC NET और जे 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 आर एफ के लिए महत्वपूर्ण है और इसमें से 50% क्वेश्चन तो दोस्तों ऐसे हैं जो एग्जाम में आए हुए हैं, 50% क्वेश्चन ऐसे हैं जो आने की संभावना है। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर 1 की तरफ। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का प्रयोग किस जनरेशन के कंप्यूटर में हुआ है? तो, तो, तो दोस्तों आजकल जो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का प्रयोग हो रहा है तो वह फिफ्थ जनरेशन के कंप्यूटर में हो रहा है। प्रश्न नंबर 2 है, मशीनी भाषा में किस अंकों का प्रयोग किया जाता है? तो मशीनी भाषा में दोस्तों बाइनरी अंक यानी कि 0 और 1 का प्रयोग किया जाता है। प्रश्न नंबर 3 है, मशीनी भाषा में प्रोग्राम सुरक्षित रखने के लिए किस का प्रयोग किया जाता है? तो पंच कार्ड का प्रयोग किया जाता है। प्रश्न नंबर 4 है, व्यक्तिगत हेतु सबसे साधारण स्टोरेज डिवाइस है। तो उसको व्यक्तिगत अगर देखा जाए तो फ्लॉपी डिस्क या आजकल पेन ड्राइव हो सकता है। प्रश्न नंबर 5 है, पहला कंप्यूटर माउस किसने बनाया था? दोस्तों यह क्वेश्चन एग्जाम में आ चुका है, तो डगलस एंजल वर्ड ने बनाया था। प्रश्न नंबर 6 है, मॉनिटर डिस्प्ले को कैसे माप नापते हैं? दोस्तों यह क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा जा चुका है, तो उसको डायगोमली, डायगोमली के द्वारा नापा जाता है। प्रश्न नंबर 7 है, किस मेमोरी में रखा डाटा पावर जाते ही समाप्त हो जाता है? दोस्तों यह क्वेश्चन भी आ चुका है, तो रैम मेमोरी में जो भी डाटा होता है वो अगर जैसे ही लाइट जाती है या पावर जाती है तो वह डाटा समाप्त हो जाता है। प्रश्न नंबर 8, सेल फोन में किस प्रकार की मेमोरी का प्रयोग किया जाता है? जो भी हम फ़ोन यूज करते हैं उसमें जो मेमोरी होती है वो कैच मेमोरी का प्रयोग किया जाता है। प्रश्न नंबर 9, जब सिस्टम पर डॉक्यूमेंट पर कार्य कर रहे हैं तो डॉक्यूमेंट अस्थायी रूप से किसमें सेव होता है? तो दोस्तों जब कंप्यूटर में आप कार्य कर रहे होते हैं और अस्थायी रूप से जो सेव होता है वो रैम यानी रैंडम एक्सेस मेमोरी में होता है। प्रश्न नंबर 10, कंप्यूटर की मुख्य मेमोरी होती है तो इंटरनल या भीतरी मेमोरी को मुख्य मेमोरी कहते हैं। प्रश्न नंबर 11 है, फ्लॉपी डिस्क किस प्रकार की मेमोरी है? तो फ्लॉपी डिस्क एक्सटर्नल मेमोरी यानी कि सेकेंडरी मेमोरी है। प्रश्न नंबर 12 है, रैम किस प्रकार की मेमोरी है? तो रैम मुख्य मेमोरी या मेन मेमोरी भी इसको हम कहते हैं। रैम जो है रैंडम एक्सेस मेमोरी मुख्य मेमोरी है।
प्रश्न नंबर तेरह, कंप्यूटर के स्टार्टअप रूटीन को कौन सी मेमोरी धारण करती है? तो उत्तर है रैम मेमोरी। जब कंप्यूटर का हम स्टार्ट करते हैं और उसके जो रूटीन धारण जो करती है वह रैम मेमोरी करती है। प्रश्न नंबर चौदह, सॉफ्टवेयर का प्राथमिक उद्देश्य क्या है? तो सॉफ्टवेयर का उद्देश्य है डाटा को सूचना में बदलना। प्रश्न नंबर पंद्रह, सॉफ्टवेयर में गलती ढूँढने को क्या कहते हैं? तो उसको डिबिंग कहा जाता है। प्रश्न नंबर सोलह है, कंप्यूटर की भौतिक बनावट कहलाती है। कंप्यूटर की जो भौतिक बनावट होती है वो हार्डवेयर कहलाती है। जिस प्रकार के कंप्यूटर का सीपीयू, कंप्यूटर का मॉनिटर, कंप्यूटर का कीबोर्ड, कंप्यूटर का माउस, ये सब जो है कंप्यूटर स्पीकर, ये सब जो है हार्डवेयर में आते हैं, गिनती होती है, या इनको हार्डवेयर कहा जाता है। प्रश्न नंबर सत्रह, किस संचार का साक्ष्य स्थायी होता है? तो दोस्तों लिखित संचार का साक्ष्य स्थायी होता है। संचार जो है एक मौखिक होता है, एक लिखित होता है। तो लिखित पहले तो शाब्दिक अशाब्दिक होता है दोस्तों। जो शाब्दिक भी दो प्रकार का होता है, एक होता है मौखिक, एक होता है लिखित। अशाब्दिक जो होता है कई प्रकार का होता है, जिसमें आपकी बॉडी लैंग्वेज, आपके चेहरे के हाव भाव इत्यादि सब उसमें आते हैं। तो इसमें जो लिखित संचार होता है वो बहुत ही स्थायी होता है, क्योंकि लिखित संचार बहुत प्राचीन काल से आज तक चला आ रहा है। लेकिन मौखिक जब आप बोल रहे होते हैं उस समय ही वह उसकी वैल्यू होती है। प्रश्न नंबर अठारह, वह प्रोग्राम क्या कहलाता है जो कंप्यूटर सिस्टम अन्य भागों में रखरखाव एवं मरम्मत करता है? तो वह जो प्रोग्राम होता है यूटिलिटी सॉफ्टवेयर कहलाता है। प्रश्न नंबर उन्नीस, बाइनरी डिजिट कौन कौन से हैं? तो दोस्तों जो मशीनी भाषा में यूज होते हैं वह बाइनरी डिजिट होते हैं। बाइनरी डिजिट ऊपर भी बताया गया है, जीरो और वन को बाइनरी डिजिट कहा जाता है। प्रश्न नंबर बीस, डाटा स्टोरेज हायरार्की क्या है? तो डाटा की जो सबसे नीच छोटी से लेकर बड़ी तक हायरार्की है। अगर किसी कंप्यूटर में सबसे छोटी जो डाटा स्टोरेज है हायरार्की है वो बिट्स, फिर बाइट्स, बाइट्स और कई सारे बाइट्स बन के जो है फील्ड बनते हैं, और फील्ड क्या करते हैं रिकॉर्ड बनते हैं, फिर फाइल बनती है, डाटा बस बनते हैं। इनको दोस्तों जैसे एक बिट्स हो गया, बाइट्स हो गया, जब बाइट्स को कहीं मिलाते तो हम फील्ड बना लेते हैं। और एक जैसे मान लिया स्कूल में बच्चे का फील्ड जो एक खाना मान लिया उसके फादर का नाम, उसकी मदर मदर का नाम, उसके प्राप्त अंक का जो अंक है स्कूल के दौरान या सब्जेक्ट में वो, तो वह उसके फील्ड एक एक जो खाना बनता है उसको फील्ड बोला जाएगा। रिकॉर्ड उस बच्चे का पूरा डिटेल, बायोडाटा, उसका प्राप्त जाने का मतलब एक बच्चे से रिकॉर्डेड जो भी पूरी डिटेल आपके पास है वो रिकॉर्ड हो जाएगी। और मान लिया एक स्कूल एक क्लास के अंदर पचास बच्चे हैं, पचास बच्चों को जो रिकॉर्ड को एक साथ किया तो वो फाइल बन गया। और इस प्रकार एक स्कूल, दस स्कूल या पचास स्कूल के जो बच्चों का डाटा एक साथ किया उसको डाटाबेस बोल सकते हैं। मॉडेम क्या है? मॉडेम मॉड्यूलेटर और डीमॉड्यूलेटर का संक्षिप्त रूप है। तो मॉडेम आपको पता चल गया होगा, मॉड्यूलेटर और डीमॉड्यूलेटर का संक्षिप्त रूप है। प्रश्न नंबर 22, मॉडेम का क्या काम है? मॉडेम वह डिवाइस है जो डिजिटल सूचना को मॉडम करके, मॉड्यूलेट करके अनालाइन, अनालॉग, जो अनालॉग प्रारूप में भेजती है। कहना मतलब एक तरह के अनालॉग सिग्नल होते हैं और दूसरे जो है अनालॉग होते हैं, प्रारूप में भेजती है। जो अनालॉग प्रारूप में सिग्नल मिलते हैं उसे डिमॉड्यूलेट करके डिजिटल, डिजिटल के रूप में ग्रहण करती है। मॉडेम कैसा डिवाइस है? तो मॉडेम एक नेटवर्क हार्डवेयर डिवाइस है। आपने देखा होगा कई जगह मॉडेम लगे रहते हैं, आपने भी यूज किया होगा, तो ज़्यादा इसमें पता है। प्रश्न नंबर 24, मॉडेम का प्रयोग कहाँ किया जाता है? तो मॉडेम का प्रयोग वैन नेटवर्क के लिए किया जाता है, जहाँ पर वाइड एरिया नेटवर्क, वैन का फुल फॉर्म है वाइड एरिया नेटवर्क। प्रश्न नंबर 25, कंपाइलर क्या है? कंपाइलर उच्च स्तरीय भाषा को मशीनी भाषा में बदलता है। इसका मेन मुख्य ये है कि कंपाइलर जो होता है, जो उच्च स्तरीय भाषा को मशीनी भाषा में बदलने का काम करता है, लेकिन कंपाइलर क्या करता है, पूरा एक साथ जो है बदल देता है। प्रश्न नंबर 26, कंपाइलर के क्या-क्या कार्य हैं? कंपाइलर प्रोग्राम के पूरे सोर्स को एक साथ अनुवाद करता है। मैं आपको बताया कंपाइलर प्रोग्राम में पूरे सोर्स को एक साथ, एक साथ अनुवाद करके जो एरर होते हैं या गलतियां होती हैं उनको बाद में बताता है। कंपाइलर प्रोग्राम को चेंज करने में कम समय लेता है। कहना मतलब कंपाइलर प्रोग्राम जो होता है, जो प्रोग्राम होता है, प्रोग्राम को चेंज करने में बहुत कम समय लेता है। वो जितना आपका प्रोग्राम है जिसको भी चेंज करना हो उसको बहुत जल्दी कर देता है। चार नंबर है, कंपाइलर में, कंपाइलर में प्रोग्राम को चेंज करने में एरर की संभावना ज़्यादा रहती है। अब आते हैं प्रश्न नंबर 27, इंटरप्रीटर क्या है? तो इंटरप्रीटर भी उच्च स्तरीय भाषा को मशीनी भाषा में बदलता है। दोनों का काम सेम है लेकिन थोड़ा सा अंतर है। वो जो कंपाइलर पूरी भाषा को, पूरे प्रोग्राम को एक साथ बदल देता है, जबकि इंटरप्रेटर एक एक लाइन को बदलता है और एक लाइन में जो एरर होते हैं उनको ठीक होने के बाद ही दूसरी लाइन पे चलता है। प्रश्न नंबर 28, कंप्यूटर के यूजर को क्या कहते हैं? तो कंप्यूटर का जो यूजर होता है उसको बेस कहते हैं दोस्तों। प्रश्न नंबर 29, सॉफ्टवेयर को देखा जा सकता है। तो सॉफ्टवेयर को आप कैसे देख सकते हो? तो एडोब पर आइकन के रूप में। दोस्तों यह क्वेश्चन अभी 2019 में आया था। तो एडोब पर आइकन, जैसे कोई आइकन बना होता है, जैसे हम, मैं आपको बताऊं, जो कंप्यूटर या कोई सिस्टम होता है उसका मॉनिटर जो होता है, मॉनिटर पे एक तरह का आइकन जो आता है उसको हम सॉफ्टवेयर के तौर पे देख सकते हैं।
प्रश्न नंबर तीस, Intel eight zero two eight six की क्षमता कितनी है? तो इसकी क्षमता है तेरह हज़ार ट्रांजिस्टर। प्रश्न नंबर इकतीस, इंटरनेट का आविष्कार कब हुआ था? तो दोस्तों इंटरनेट का आविष्कार तो वैसे 1960 के दशक में हुआ था, लेकिन इसको पूर्ण रूप से 1986 में माना जाता है। भारत की अगर बात की जाए, प्रश्न नंबर बत्तीस, भाषा अनुवाद कौन कौन से हैं? तो भाषा को एक तो कंपाइलर करता है, दूसरा इंटरप्रीटर करता है, तीसरा असेंबल। ये तीनों का काम जो है भाषा अनुवाद करने का है। आप कंपाइलर और इंटरप्रीटर के बारे में पढ़ चुके हैं, असेंबल के बारे में। इसके संबंध में एक मैंने अलग से वीडियो बनाया है दोस्तों, आप उस वीडियो को देख सकते हैं। तीनों का मैंने विस्तार से कि कंपाइलर का क्या काम है, इंटरप्रेटर का और असेंबल का, वो तीनों के संबंध में मेरे youtube चैनल पर जाएँ, आपको वहाँ पर वीडियो मिल जाएगा। प्रश्न नंबर अठारह, वह प्रोग्राम का समूह जो कंप्यूटर क्रियाओं को क्रियान्वयन करता है तो उसको हम सिस्टम सॉफ्टवेयर कहते हैं। जो भी कंप्यूटर है उस कंप्यूटर सिस्टम को जो चलाता है तो वह सिस्टम सॉफ्टवेयर ही होता है कि हर प्रत्येक कंप्यूटर में एक सिस्टम सॉफ्टवेयर होगा, बिना सिस्टम सॉफ्टवेयर के जो है कोई भी कंप्यूटर बेकार है। प्रश्न नंबर तैंतीस, किस मेमोरी को बार बार रिफ्रेश करना पड़ता है? तो डायनेमिक मेमोरी को बार बार रिफ्रेश करना पड़ता है। प्रश्न नंबर चौंतीस, पहला माइक्रोसॉफ्ट प्रोसेसर कौन सा था? तो इंटेल 4004 पहला जो है माइक्रो प्रोसेसर था। प्रश्न नंबर पैंतीस, सीडी एंड डीवीडी को रीड करने के लिए किस लेजर लाइट की आवश्यकता होती है? तो जो आपने देखा होगा सीडीडी और डीवीडी की जो डिस्क होती है बहुत चिकनी होती है वो, और उस पर जो है आपको देखा है बिल्कुल चिकनी होती है। उसको कैसे रीड किया जाता है? तो उसको इंफ्रारेड, एक होता है इंफ्रारेड से उसको रीड किया जाता है और इंफ्रारेड रीड करने के बाद जो है उसमें जो भी डाटा होता है वो आपको दिखाती है, चाहे पिक्चर हो, चाहे उसमें कोई डाटा हो, चाहे लिखित में हो, चाहे मूवी के तौर पर हो, वो पूरा हम देख सकते हैं। प्रश्न नंबर छत्तीस, ब्लू रे को रीड करने के लिए किस लेजर लाइट की आवश्यकता होती है? एक ब्लू रे होता है तो उसको ब्लू लेजर का आवश्यकता होती है। प्रश्न नंबर सैंतीस है, मैग्नेटिक डिस्क क्या है? तो मैग्नेटिक डिस्क एक प्रकार की सेकेंडरी मेमोरी है। मैग्नेटिक डिस्क दो प्रकार की होती है, फ्लॉपी डिस्क और हार्ड डिस्क ड्राइव। अब क्वेश्चन आता है फ्लॉपी डिस्क क्या है? तो फ्लॉपी डिस्क दो प्रकार की है, मिनी फ्लॉपी डिस्क जिसका व्यास साढ़े तीन इंच यानी थ्री, तीन से ही एक बटा दो इंच का होता है। डिस्क की क्षमता one point four four M B होती है। यह डिस्क 360 round per minute, round per minute revolution यानी कि घूम रेवोल्यूशन से अपने से पर मिनट चक्कर लगाती है। कहने मतलब 360 राउंड पर मिनट का चक्कर लगाती है जब आप इसको यूज करते हैं। माइक्रो फ्लॉपी डिस्क इसका व्यास दो सवा पाँच या पाँच से एक बटा चार इंच का होता है। इसकी क्षमता two point eight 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 M B होती है।
प्रश्न नंबर थर्टी नाइन, इंटरप्रेटर के काम के कार्य क्या है? आपने जो वहाँ कंपाइलर के देख लिए थे, अब इंटरप्रेटर के देख लेते हैं। इंटरप्रेटर एक बार में एक लाइन को अनुवाद करता है। यह लाइन को अनुवाद करते समय एरर बताता है, साथ साथ एरर बताता है। जब तक लाइन का एरर ठीक नहीं हो जाता आप अगली लाइन पे नहीं जाता है। इंटरप्रे इंटर कंपाइलर की अपेक्षा ज़्यादा समय लेता है, क्योंकि कंपाइलर क्या करता है, पूरे के पूरे सोर्स को, पूरे अपने जो भी प्रोग्राम है उसको एक बार में चेंज कर देता है, और लेकिन यह एक एक लाइन करता तो समय ज़्यादा लेगा। इंटरप्रेटर से प्रोग्राम का अनुवाद करते समय एरर की संभावना नहीं रहती, और जबकि कंपाइलर का जब आप करते हो तो उसमें संभावना ज़्यादा रहती है। प्रश्न नंबर चालीस, कंप्यूटर प्रोग्राम का अर्थ है सूचनाओं की सूची। प्रश्न नंबर इकतालीस, डिलीट की गई फाइलों को स्टोर किया जाता है तो रिसाइकल बिन। ये तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है, लेकिन कई बार के आसान क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में आ जाते हैं। प्रश्न नंबर बयालीस, फ्लॉपी डिस्क की स्टोरेज क्षमता क्या है? तो फ्लॉपी डिस्क की one point four four zero zero जो बिट्स है। प्रश्न number forty three, M S DOS का पूर्ण नाम क्या है? तो माइक्रो डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम। कई बार हम पढ़ते रहते हैं लेकिन फुल फॉर्म ऐसे आ जाती हैं और हम ध्यान नहीं देते हैं। तो एम एस बराबर होता है माइक्रोसॉफ्ट, डी बराबर होता है डिस्क, ओ, ओ बराबर होता है ओ फोर होता है ऑपरेटिंग और एस फोर सिस्टम। प्रश्न नंबर चवालीस, कंप्यूटर के यूजर को क्या कहते हैं? बेस कहते हैं। और ये शायद क्वेश्चन रिपीट हो गया है। प्रश्न नंबर पैंतालीस, सॉफ्टवेयर को देखा जा सकता है एडोस पर एक लाइन के रूप में। प्रश्न नंबर छियालीस, इंटेल्स एट जीरो टू एट की क्षमता कितनी है? तेरह तेरह हज़ार ट्रांजेक्शन। प्रश्न नंबर सैंतालीस, इंटरनेट का आविष्कार कब हुआ था? उन्नीस छियासी। भाषा अनुवाद कौन कौन से हैं? तो कंपाइलर, इंटरप्रेटर, असेंबलर। प्रश्न नंबर फोर्टी नाइन पर चलते हैं। वह प्रोग्राम का समूह जो कंप्यूटर क्रियाओं को क्रियान्वयन करता है, सिस्टम सॉफ्टवेयर। किस मेमोरी को बार बार रिफ्रेश करना पड़ता है? डायनेमिक मेमोरी को। दोस्तों यह क्वेश्चन कुछ पता नहीं किस कारण से, चलो। पहला माइक्रोसॉफ्ट कंप्यूटर कौन सा था? Intex four zero four. Fifty two है, C D and D V D को रीड करने के लिए किस लेजर की आवश्यकता होती है? तो इंफ्रारेड की। फिफ्टी, फिफ्टी थ्री है, ब्लू रे को रीड करने के लिए किस लेजर की आवश्यकता होती है? तो ब्लू लेजर की। प्रश्न नंबर चौवन, यूएस ट्रेडिशनल के अनुसार कीबोर्ड में कितनी की होती है? तो दोस्तों ये अलग-अलग है। तो यूएस ट्रेडिशनल के अनुसार 104 की होती है। जो संयुक्त राज्य अमेरिका का जो ट्रेडिशनल के अनुसार जो कीबोर्ड है उसमें 104 कीबोर्ड होती है। कीबोर्ड में कितने प्रकार की की होती है? कीबोर्ड में 5 प्रकार की की होती है। अल्फामेरिक की कौन सी है? अल्फामेरिक की इनमें अल्फ़ाबेट्स और नंबर होते हैं।
पंक्चुएशन की कौन सी है? तो पंक्चुएशन की इनमें कॉमन की, क्वेश्चन मार्क की और कॉलम की तथा एम पीरियड की होती है। ये सारी लेटर की की राइट साइड में होती है। यूएस ट्रेडिशनल के अनुसार कीबोर्ड में कितनी की होती हैं? तो इसमें चार, यूएस के अनुसार ट्रेडिशनल के अनुसार 104 होती हैं। कीबोर्ड में कितने प्रकार की होती हैं? पाँच प्रकार की होती हैं। अल्फामेरिक की कौन कौन सी हैं? अल्फामेरिक तो, तो प्रश्न नंबर बासठ, एक उत्तम शोध की उपज है प्रतिभा में स्पर्श की। प्रश्न नंबर तिरसठ, हम कारक विश्लेषण का प्रयोग कब करते हैं? बहुत से चरों के अंतर जानने के लिए। प्रश्न नंबर चौंसठ, I S C I I का पूर्ण रूप क्या है? American Standard Code for Information Interchange. यह क्वेश्चन कई बार रिपीट हो चुका है। प्रश्न नंबर पैंसठ, पॉल्यूशन को देखते हुए पटाखों को कौन तैयार करेगा? अभी पहले जो पटाखे तैयार होते थे, अभी जो है ये पॉल्यूशन को देखते हुए सी ई सी आर आई को इसकी जवाबदारी दे दी गई है। सी एस आई आर का पूर्ण रूप क्या है? Council of Scientific and Industries Research. C E R C E C R E सिसरी का पूर्ण रूप क्या है? Centre electrochemical research institute. NITI N E E T का पूर्ण रूप क्या है? National Environment Engineering Research Institute. P E S O PESO का पूर्ण रूप क्या है? Petroleum and Explosive Safety Organisation. C S R का द्वारा S W S S Safal and star किस लिए लॉन्च किए गए हैं? तो ये क्रैकर के लिए यानी कि पटाखों के लिए लॉन्च किए गए हैं। प्रश्न सेवेंटी वन, क्रैकर के क्रैकर में पॉल्यूशन को देखते हुए किसको प्रतिबंधित किया गया है? तो लीनियम, आर्सेनिक, एटीमनी को प्रतिबंध किया गया है। प्रश्न नंबर बहत्तर, वेन डायग्राम क्या है? वेन डायग्राम वह आरेख है जो समुच्चय को परिमित संग्रहों के बीच सभी परिकल्पना या अनुमानित रूप से संभावित तार के संबंधों को दर्शाता है। प्रश्न नंबर तिरसठ, वेन डायग्राम का आविष्कार कब और किसने किया? तो वेन डायग्राम का आविष्कार उन अठारह सौ अस्सी के आसपास जॉन वेन ने किया था। वेन डायग्राम का प्रयोग किस लिए किया जाता है? तो वेन डायग्राम का प्रयोग समुच्चय सिद्धांत, प्राथमिकता, तार्किक सांकेत तथा कंप्यूटर विज्ञान के लिए किया जाता है। वेन डायग्राम से संबंधित तथ्य क्या है? वेन डायग्राम से संबंधित तथ्य निम्न है। वेन डायग्राम वैध अवैध हो सकता है। वेन डायग्राम इस प्रकार का डायग्राम है। सहवाक्य संबंधी न्यायिक आकार के प्राथमिक अनुमान की वैधता का प्रतिनिधित्व मूल्यांकन करता है। वर्गों के कलियन अलजेब्रा की मदद से प्राथमिक अनुमानों की सत्यता का प्रतिनिधित्व मूल्यांकन करना। वेन डायग्राम में अनुमान की सत्यता का प्रतिनिधित्व मूल्यांकन होता है। वेन डायग्राम चिन्हों की स्पष्टता विधि है। वेन आरेख निरुपाधिक न्यायवाक्य के वेद परीक्षण की सर्वाधिक प्रत्यक्ष विधि है। वेन आरेख विधि में निरुपाधि न्यायवाक्य के वेद परीक्षण के लिए तीन अधिव्याप्त वृत्त बनाए जाते हैं। समुच्चय क्या है? वस्तुओं के संग्रह ना कलेक्शन को समुच्चय कहते हैं। बहुत ही ये इस तरह के क्वेश्चन आ रहे हैं अभी, समुच्चय के बारे में पूछा गया है। समुच्चय कितने प्रकार के होते हैं? तो समुच्चय तीन प्रकार के होते हैं। परिमित समुच्चय जिसकी संख्या सीमित हो, अपरिमित समुच्चय जिसकी संख्या असीमित हो, रिक्त समुच्चय जिनकी संख्या शून्य हो। ए एस सी आई ई का पूर्ण रूप क्या है? American Standard Code of Information Interchange. प्रश्न नंबर सेवेंटी नाइन, सातवीं पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर तैयार की? तो जॉन डब्ल्यू मिलर मॉडल पर तैयार की गई थी। प्रश्न नंबर इक्यासी, द्वितीय पंचवर्षीय योजना सन 1956 से इकहत्तर में कौन से उद्योग लगाए गए? तो तीन लोहा इस्पात उद्योग लगाए गए थे। प्रश्न नंबर बयासी, भारतीय सहायता क्लब की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना में हुई थी? तो द्वितीय पंचवर्षीय योजना में भारतीय सहायता क्लब की स्थापना हुई थी। हरित क्रांति किस पंचवर्षीय योजना में शुरू हुई? तीसरी पंचवर्षीय योजना में हरित क्रांति शुरू हुई थी। प्रश्न नंबर चौरासी, गरीबी हटाओ नारा किस योजना में दिया गया था? तो पांचवी पंचवर्षीय योजना में गरीबी हटाओ का नारा दिया गया था दोस्तों। प्रश्न नंबर पचासी, भारी उद्योग को प्राथमिकता किस उद्योग, किस योजना में दी गई थी? तो द्वितीय पंचवर्षीय योजना में भारी उद्योगों को प्राथमिकता दी गई थी। प्रश्न नंबर छियासी, किस पंचवर्षीय योजना में आपात लगाया गया था? तो पांचवी पंचवर्षीय चल रही थी जब आपातकाल लगाया गया था। प्रश्न नंबर सतासी, कौन सी योजना चार वर्ष की थी? पांचवी ही पंचवर्षीय योजना चार वर्ष चली, यानी कि पाँच वर्ष की जगह चार वर्ष। प्रश्न नंबर अठासी, प्रथम योजना किस मॉडल पर तैयार हुई थी? तो प्रथम योजना मेलिंग प्लान पर तैयार हुई थी। प्रश्न नंबर 89, देश में सामाजिक एवं सांस्कृतिक उत्थान के लिए कौन सा अभियान चलाया गया था? तो उत्तर है सामुदायिक विकास कार्यक्रम चलाया गया था देश में सामाजिक और सांस्कृतिक उत्थान के लिए। प्रश्न नंबर नब्बे, सामुदायिक विकास कार्यक्रम कब शुरू किया गया था? तो 2 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन को सामुदायिक विकास कार्यक्रम शुरू किया गया था। यह क्वेश्चन भी एग्जाम में आ चुका है। प्रश्न नंबर इक्यानवे, प्रथम पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर तैयार हुई थी? हेराड डोमल मॉडल पर तैयार हुई थी। चौथी पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर तैयार हुई थी? तो डी आर गार्डिन मॉडल पर तैयार हुई थी। प्रश्न नंबर तिरानवे, सातवीं पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर तैयार हुई थी? तो जॉन डब्ल्यू मिलर मॉडल पर तैयार हुई थी। प्रश्न नंबर चौरानवे, प्रधानमंत्री रोजगार योजना किस पंचवर्षीय योजना में आया था?
तो यह आठवीं पंचवर्षीय योजना में प्रधानमंत्री रोजगार योजना शुरू हुई थी। प्रश्न नंबर पिचानवे, रोजगार एवं संसाधन का विकास किस योजना में आया? तो दसवीं पंचवर्षीय योजना में। प्रश्न नंबर छियानवे, व्यापक एवं तेजी से विकास किस योजना में लाया गया जिससे व्यापक और तेजी से? तो ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में व्यापक और तेजी से विकास योजना लाया गया। प्रश्न नंबर सत्तानवे, स्वास्थ्य शिक्षा और स्वच्छ पर ध्यान किस योजना में दिया गया? तो न्यायिक वितरण एवं समानता ध्यान किस योजना में दिया गया? तो वो दोस्तों वो दसवीं योजना, यह है जो नौवीं पंचवर्षीय योजना में। प्रश्न नंबर निन्यानवे, बारी डिजिट कौन से हैं? तो जीरो और वन। और डाटा स्टोरेज हायरार्की क्या है? Bits, bytes, fields, record, field, update. दोस्तों इसमें जो है कम से कम दस से बारह क्वेश्चन रिपीट हो गए हैं। हो सकता है जिस समय कॉपी की गई हो उस समय हो गया हो, कोई बात नहीं। तो लगभग नब्बे क्वेश्चन इसमें आप मान के चलो। कैसे क्वेश्चन लगे, कैसा आपको वीडियो लगा। दोस्तों यह वीडियो आपको जो है रिवीजन के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। इस तरह के आपको सौ सेट के कम से कम बीस सेट में आपको प्रोवाइड कराऊंगा, जो कि आप इनको रिवीजन कर सकते हैं। मुश्किल से आपको दस से पंद्रह मिनट में जो है सौ क्वेश्चन रिवीजन हो जाएंगे और इससे आपको एक लेवल भी मिलेगा कि आप कितना आपको आता है, कितना नहीं आता है। और सभी क्वेश्चन जो है सिलेबस से संबंधित है। वीडियो कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगा तो दोस्तों लाइक करें और दोस्तों को शेयर करें। अगर आपने अभी तक हमारे youtube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Thank you, धन्यवाद।